आज की यह वीडियो भूगोल यानी कि जियोग्राफी की महासंग्राम होने वाली है। जो भी हमारे BA 3rd semester के छात्र जिनको आने वाले दिनों में कल परसों या फिर जब भी परीक्षा देनी है उनके लिए वीडियो बहुत ही रामबाण होने वाली है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो प्रश्न आने वाले आज की इस वीडियो से आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, क्योंकि पिछले कई सारे हमने महासंग्राम वीडियो अपलोड किए हैं तो लगभग प्रश्न आप सभी की परीक्षा में मेरे द्वारा बताए गए महासंग्राम वीडियो से ही आते हैं। तो इस सब्जेक्ट में भी लगभग मेरे द्वारा बताए गए प्रश्न आएंगे और इस वीडियो में मैंने भूगोल के most important question and answer दोनों इंक्लूड किए हैं, तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा और जो जो मैं क्वेश्चन और उसका उत्तर बताऊंगा तो वीडियो को आप लोग उसको उस क्वेश्चन को आप लोग नोट कर लेंगे, ठीक है। वीडियो में से जो हम क्वेश्चन बताएंगे वो आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे, ठीक है। तो चलिए आते हैं मेन मुद्दे पे। सबसे पहले आप देख लीजिए यहाँ पर लिखा है बीए द्वितीय वर्ष, ठीक है, और आपका सब्जेक्ट भूगोल है, अ, सेमेस्टर आपका तृतीय यानी कि थर्ड सेमेस्टर है और प्रश्न पत्र आपका है, याद रखेंगे, पर्यावरण आपदा प्रबंधन एवं जलवायु परिवर्तन, इसी से जुड़े सारे क्वेश्चन होंगे BA 3rd semester भूगोल यानी कि जियोग्राफी में। तो चलिए क्वेश्चन पे आते हैं। भैया पहला प्रश्न है कि सुनामी, सुनामी के बारे में बताइए, परिचय दीजिए। भैया हमें नहीं मालूम है तो सुनामी का परिचय आपको देना बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए जानते हैं इसके बारे में। बहुत बेसिक से परिचय देंगे, जो भी छात्र नहीं जानते हैं वो आज जान जानेंगे सुनामी के बारे में। नाम तो सुना ही होगा, एक प्राकृतिक आपदा है, ठीक है, सुनामी, ठीक है, जो कि जापान भाषा में हार्बर तरंगे के नाम से जाना जाता है। जापान भाषा में से हार्बर तरंगे के नाम से जाना जाता है सुनामी को, ठीक है। अ, सुनामी जो है ये समुद्री, अ, सिस्मिक तरंगों के नाम से भी जानी जाती है। किससे? समुद्री सिस्मिक तरंगों के नाम से जानी जाती है और या फिर जाना जाता है। यह लंबी समुद्र तरंगों की श्रृंखला या अति ऊंची तरंग, ठीक है, धैर्य गहरे महासागर में आती है। इस तरह से दूसरे तरह तक के 100 किमी या उससे अधिक हो सकती है। मतलब कि इस तरह से दूसरी तरह ये जो है ना वो करीब करीब 100 किमी यानी कि 100 किलोमीटर या उससे अधिक भी हो सकती है। इसका उत्पादन अक्सर अचानक हुए समुद्री तल के विस्थापन से होता है, यानी कि ये जो है ना वो अचानक से आती है समुद्र में, ठीक है, जो कि किसी भूकंप, भूस्खलन, समुद्री जल में अचानक हुए विस्थापन के कारण हुए हों और लहरों की श्रृंखला को उत्पन्न करते हों, सुनामी कहलाता है। तो कहने का मतलब कोई भूकंप है, भूस्खलन है, समुद्री जल में अचानक कोई विस्थापन हो जाता है, ठीक है, उस कारण को लहरों की श्रृंखला उत्पन्न होती है, ठीक है, तब उसे सुनामी कहा जाता है। सुनामी का केंद्र 100 मील, हजारों मील दूर किसी तटीय इलाके से हो सकता है। पारंपरिक भौगोलिक परिस्थितियां से सुनामी पर तीव्र प्रभाव पड़ सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे सुनामी के बारे में। हालांकि नहीं हमेशा नहीं आता, कभी कभार आता है, तो आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही हार्ड लेवल का कई बार आ चुका है परीक्षा में कि पर्यावरण का अर्थ एवं परिभाषा बताइए। तो चलिए इसके बारे में जानते हैं।
उत्तर लिखेंगे कि जो पर्यावरण है इसका मतलब है हमारे चारों ओर पाए जाने वाले सामाजिक, सांस्कृतिक एवं प्राकृतिक वातावरण से। पर्यावरण का जो मतलब है हमारे चारों ओर, चारों तरफ पाए जाने वाले सामाजिक, सांस्कृतिक एवं प्राकृतिक वातावरण पे जो हमें प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करते हैं, चाहे वो डायरेक्ट हो चाहे इनडायरेक्ट हो, कहीं ना कहीं हमसे जुड़े हों और हम उनसे जुड़े हों, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है, ठीक है। सामाजिक वातावरण के अंतर्गत जो हमारे समाज की मान्यताएं, ढांचा इत्यादि आते हैं, ठीक है। और सांस्कृतिक वातावरण में नैतिकता, भाषा, धर्म, परंपराएं एवं लोकाचार इत्यादि आते हैं। और प्राकृतिक वातावरण के अंतर्गत वायु, जल, भूमि, वन, तापमान, मौसम एवं भूमि में पाई जाने वाली खनिज संपदाएं आती हैं, ठीक है। इसी को हम पर्यावरण कहते हैं, ठीक है। हमारे चारों ओर पाए जाने वाले सामाजिक और सांस्कृतिक और प्राकृतिक वातावरण को हम वो जो हमारे ए, हमें या फिर पर्यावरण को प्रत्यक्ष या फिर अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करते हैं उन्हें ही पर्यावरण कहेंगे हम, ठीक है। और प्रकृति के इन विभिन्न अवयवों में प्राकृतिक रूप से स्वतः ही एक संतुलन होता है, परंतु इस जिज्ञासा एवं विकासानुमुख मानव ने वैज्ञानिक एवं प्रौद्योगिक गतियों के कारण इस संतुलन को बिगाड़कर अपने पर्यावरण को स्वयं प्रदूषित कर दिया। यानी कि लोगों ने अपने जानबूझ के जानते हैं कि इससे हमारा पर्यावरण दूषित होगा, प्रदूषित होगा, लेकिन तब भी वो कदम उठाते हैं, ठीक है। तो इस वजह से धीरे धीरे जो पर्यावरण है ये प्रदूषित होता जा रहा है, वो चाहे जो भी क्षेत्र हो, और अपने सामने अनेक बीमारियों समस्याओं को खड़ा कर लेता है। यानी जानता है कि ये अगर इसको खाएंगे या फिर ये चीज़ करेंगे तो इससे हमारा ही हानि है, लेकिन तब भी कुछ पल के सुख के लिए, कुछ मिनट के हैप्पीनेस के लिए, ठीक है, अपना दिखावा करने के लिए वो गलत कदम उठा देता है, ठीक है। वो चाहे बीमारी के क्षेत्र में हो या फिर कोई अन्य क्षेत्र में हो, ठीक है। तो इस प्रकार बेसिक सा परिचय लिखेंगे पर्यावरण के अर्थ के बारे में, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न परीक्षा में आएगा, तय है। अगला प्रश्न भी कई बार परीक्षा में आ चुका है कि टिहरी बांध की स्थिति व विस्तार बताइए, ठीक है। तो टिहरी बांध के बारे में पढ़ लेंगे। टिहरी बांध परियोजना उत्तराखंड राज्य के टिहरी जनपद गढ़वाल हिमालय में बनी रही है, ठीक है। इस बेसिक परिचय पढ़ लेंगे, कोई हार्ड लेवल क्वेश्चन नहीं, लेकिन कभी कदार आ जाता है तो ध्यान रखेंगे। आपदा प्रबंधन, ये ज़्यादातर क्वेश्चन परीक्षा में आता है तो इस पर जरूर फोकस करिए। आपदा प्रबंधन प्राकृतिक अथवा मानव निर्मित आपदाओं के दौरान जीवन व संपत्ति की रक्षा करने व आपदा के प्रभावों को कम करने हेतु विशेष तैयारी की प्रक्रिया है। आपदा प्रबंधन सीधे खतरे को खत्म नहीं करता, बल्कि यह योजना बनाकर जोखिम को कम करने में सहायक करता। आपदा प्रबंधन, मान लीजिए कोई आपदा हो, चाहे प्राकृतिक आपदा हो चाहे मानवकृत आपदा हो, ठीक है, तो उसका एक तरीके से प्रबंधन प्रबंधन किया जाता है कि भाई कोई अगर पहले से वो तैयारी की जाती है कि अगर कोई प्राकृतिक आपदा आ रही है या फिर मानवकृत आपदा होने वाली है, ठीक है, तो उसको पूरी तैयारी की जाती है, प्रबंध किया जाए जाता है ताकि उस जो आपदा होने वाली उसका सामना करना किया जा सके, ठीक है।
और ये जो योजना है वो जोखिम को कम करने में सहायक करती है। भाई जो आपदा आएंगी वो जोखिम पूर्ण तो होंगी, ठीक है, वो आपको हानिकारक आपके लिए साबित होंगी, तो उसके लिए पहले से तैयारी की जाती है, प्रबंध किया जाता है, व्यवस्था की जाती है, तब उसका हम सामना कर पाते हैं और ख़तरे को कम या फिर ख़त्म कर पाते हैं। तो इस प्रकार लिखेंगे आपदा प्रबंधन के बारे में। अब भैया क्वेश्चन है कि आपदा के प्रकार बताइए, तो आपदा के यहाँ पर जानते हैं कितने प्रकार हैं। आपदाएं मुख्य रूप से दो प्रकार की होती हैं। पहले तो प्राकृतिक आपदा होती है जो कि भगवान के देन होती है, और दूसरी हो तो मानव निर्मित आपदा जो कि मनुष्य द्वारा निर्मित की जाती है। तो चलिए जानते हैं दोनों के बारे में। पहला है कि प्राकृतिक आपदा। प्राकृतिक आपदा कई प्रकार की होती है, जैसे भूकंप आ गया अचानक से, यानी कि भूकंप जो भूमि कंपन करने लगती है, हिलने लगती है, तो उस प्रक्रिया को भूकंप कहते हैं। बाढ़ आ गया, ज्वालामुखी आ गई, भूस्खलन, सूखा, तूफान, सुनामी, हिमस्खलन आदि को हम प्राकृतिक आपदा के नाम से जानते हैं, ठीक है। और मानवकृत आपदा, मानव निर्मित आपदा किसी भी प्रकार की घटनाएं हो सकती हैं। जो मानव निर्मित आपदाएं हैं वो मानव निर्मित आपदाएं जो होती हैं वो कुछ इस प्रकार की घटनाएं होती हैं जो मानव के द्वारा उत्पन्न की जाती हैं, फिर निर्माण की जाती हैं। जैसे कि इमारत ढहना, मतलब कि इमारत गिर जाना, आतंकवादी कहीं पर हमला हो जाना देश विदेश में या फिर किसी राज्य में, ठीक है। औद्योगिक खतरा, जो बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ चल रही हैं उनके माध्यम से कोई खतरा हो जाए, ठीक है, वो इंसानों के द्वारा फैक्ट्री खड़ी की जाती है ना, तो इंसानों के द्वारा खतरा हो सकता है। आग लगना, ठीक है, ये क्या है, कोई आग लगा दे, ठीक है, तो ये एक मानवकृत आपदा है। भगदड़, दंगा इत्यादि जो है वो मानवकृत आपदा है। तो इस प्रकार लिखेंगे हम मानव निर्मित आपदा के बारे में, ठीक है। बेसिक से परिचय है, लेकिन महत्वपूर्ण प्रश्न है, हाई लेवल का है, परीक्षा में आए या फिर ना आए कोई बात नहीं, लेकिन ये आप अगर आगे एग्जाम किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होगा और आपको कॉमन सी बातें इनको आपको जानना भी चाहिए, ठीक है। और अगला सूखा आपदा, ठीक है, सूखा आपदा आप लोग जानते हैं, सूखा के बारे में तो सुना ही होगा ना। तो भारतीय मौसम विभाग के अनुसार उस दशा को सूखा कहा जाता है जब किसी क्षेत्र में होने वाली सामान्य वर्षा से वास्तविक वर्षा पचहत्तर प्रतिशत कम हो। यानी कि मान लीजिए किसी एरिया में, मान लीजिए एक महीने में, एग्जाम्पल के रूप में बारिश के मौसम में एक महीने के अंतर्गत पाँच बार बारिश होती, ठीक है, वही बारिश अगर मान लीजिए एक ही बार हो, ठीक है, तो फिर क्या होगा, उससे बहुत ज़्यादा समस्या हो जाएगी उस एरिया को। कभी-कभी आप देखते नहीं कि गौरी गर्मी के मौसम में, ठीक है, या फिर कभी-कभी ऐसा मौसम आ जाता है जब फसल सूखने लगती हैं, ठीक है, तब वर्षा नहीं होती है, ठीक है, तो उससे क्या होता है, एक तरीके से सूखा पड़ जाता है, लोगों का जो अनाज है, लोगों की जो खेती है वो पूरी तरह अस्त व्यस्त हो जाती है, एक तरीके से ख़त्म हो जाती है, ठीक है, तो वो एक तरीके से बोलते हैं सूखा पड़ गया, ठीक है। और अगला पॉइंट है कि विभाग द्वारा सूखे के दो वर्ग बताए गए हैं। प्रथम वर्ग में सामान्य सूखा तथा द्वितीय वर्ग में प्रचंड सूखा रखा गया है। जब किसी क्षेत्र में होने वाली सामान्य वर्षा से वास्तविक वर्षा 25 से 50 प्रतिशत कम हो तो उसे सामान्य सूखा कहा जाएगा। भैया कोई किसी तरह मतलब पचास, पच्चीस से पचास प्रतिशत सूखा पड़ेगा तो सामान्य सूखा उसको कहेंगे, तो कहेंगे भाई चल जाएगा किसी तरह। लेकिन जब 50 से अधिक वर्ष, मतलब कि 50 प्रतिशत से अधिक वर्षा का अभाव होने पर प्रचंड सूखा पड़ता है, यानी कि जब ये उम्मीद ही ना हो कि भाई 50 से ज़्यादा भी पॉइंट हो गए हैं, लेकिन अभी भी कोई बारिश की चांस नहीं है, तो वहाँ पर प्रचंड सूखा के नाम से जाना जाएगा, ठीक है। मतलब कि कम वर्षा हो तो उसे प्रचंड प्रचंड सूखा के नाम पे जानते हैं, ठीक है। और दूसरी ओर सूखाग्रस्त क्षेत्र वर्षा जल की कमी के परिणाम स्वरूप निर्धारित किए जाते हैं, ठीक है। अगर कम वर्षा होगी तो चलो उसको सामान्य सूखा कह देंगे, अगर और भी कम होगी मतलब कि होगी ही नहीं बिल्कुल नथिंग के बराबर, तो उसे प्रचंड सूखा कहेंगे। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े। बाढ़, बाढ़ भी एक प्राकृतिक आपदा जो कि कॉमन क्वेश्चन है, परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, ठीक है। एक ऐसी प्राकृतिक आपदा है जो सामान्यतः अतिवृष्टि के कारण उत्पन्न होती है, बाढ़ कहलाती है। अत्यधिक वर्षा या बांध व तटबंध टूट जाने से नदी के सामान्य जल स्तर में वृद्धि हो जाती है तथा निकटवर्ती भूभाग जलमग्न हो जाता है, तो उसे हम बाढ़ कहेंगे। जब ज़्यादा वर्षा हो जाती है या फिर किस एरिया में बांध लगे हैं बड़े-बड़े, ठीक है, जिनसे आपके एरिया में पानी ना आए और अत्यधिक वर्षा हो जाए तब वो बांध से ऊपर पानी चला जाए तो क्या होता है, आपके एरिया में भर जाएगा पानी और तटबंध टूट जाएंगे, वो बंध टूट जाएंगे। नदी में एक सामान्य पानी होता है, जब बाढ़ आ जाती है तो और भी अधिक पानी हो जाता है, तो अधिक पानी होने के कारण वो जो सामान्य जल स्तर है उसमें बहुत ज़्यादा वृद्धि आ जाती है। और जहाँ पर आप उसके निकट कोई स्थान है या फिर आप निकट रह रहे हैं किसी नदी के या फिर किसी समुद्र के या फिर किसी ऐसे भाग में जहाँ पर जल की मात्रा ज़्यादा हो, ठीक है, तो वहाँ पर भूभाग में जलमग्न हो जाता है, यानी कि बहुत ज़्यादा जल ही जल हो जाता है, तो उसे कहेंगे बाढ़ आ गई, ठीक है। या फिर बहुत दिनों तक लगातार आपके गांव में, शहर में जब बारिश आ जाती है तो बोलते नहीं कि बाढ़ आ गई, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वायु प्रदूषण के प्रमुख प्रकारों को लिखिए। तो वायु प्रदूषण के बहुत सारे कारण हैं जो कि आपके समस्त प्रस्तुत हैं, और वायु प्रदूषण दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है, कंट्रोल होने के नाम नहीं। जो आपके बाइक है, फोर व्हीलर है और जो बड़ी फैक्ट्रियां हैं, भट्ठे हैं, इनसे जो निकलता है धुआं ना, वो पूरी तरह प्रकृति को तो दूषित करता है, साथ ही साथ मनुष्य को पूरी तरह दूषित कर रहा है, उनको बीमारी का घर बन जा रहा है उनके शरीर में, ठीक है। तो पहला, उद्योगों का अत्यधिक विकास और उनसे निकलता विषैला पदार्थ एवं गैस, ये वायु प्रदूषण का कारण है। दूसरा, वाहनों के प्रयोग में अत्यधिक वृद्धि और उनमें से निकलता हुआ धुआं, वो पूरी तरह प्रदूषित करता है। अगला, रासायनिक पदार्थों के प्रयोग में वृद्धि और उनका वायुमंडल में मिश्रित होना, ठीक है। पेट्रो रासायनिक के प्रयोग में वृद्धि होना, नगरों की जनसंख्या अत्यधिक जमाव, ठीक, नग, नगरों में जनसंख्या का अधिक अत्यधिक जमाव, वनों का निरंतर विनाश हो रहा है, ठीक है। देखिए कितनी अंधाधुंध कटाई चल रही है वनों की, पेड़ों की, इसकी वजह से वायु प्रदूषण बढ़ रहा है, क्योंकि भाई उन्हीं के माध्यम से हवा मिलती है, ठीक है। अवशिष्ट पदार्थों की मात्रा में अत्यधिक वृद्धि हो रही है, जिनका कोई यूज नहीं है, जिनसे कोई मतलब नहीं, जो आपके शरीर में किसी तरह से पौष्टिक साबित नहीं हो रहे हैं, वो वो ठीक है, उस तरह के पदार्थ लोग सेवन कर रहे हैं, ठीक है। परमाणु अस्त्रों का परीक्षण किया जाता है, तब भी उससे बहुत ज़्यादा प्रदूषण हो जाता है। जैसे कि आपने देखा था कि।
आ, क्या लॉन्च हुआ था उस टाइम देखा था, चंद्रयान लॉन्च हुआ था, ठीक है। तो चंद्रयान लॉन्च तो हुआ था, उसको सभी ने देखा, लेकिन जिस भी एरिया में जब लॉन्च हो रहा था तो आपने देखा नहीं कितने तेज़ से कितना ज़्यादा धुआं निकला हुआ था, आपने देखा वो? नहीं देखा होगा ना। उसको फोकस करिए तो आपको समझ में आएगा। उसकी वजह से बहुत ज़्यादा करीब करीब 10-12 किलोमीटर तक उसका जो धुआं बहुत ज़्यादा इम्पैक्टिव पड़ा है वहाँ के लोगों को, ठीक है। और तो ये सब बहुत चीज़ें हैं जो वायु प्रदूषण को पूरी तरह प्रदूषित कर रही हैं। ये बहुत सारे कारण हैं। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, परीक्षा में कई बार रिपीटेड है। और जल प्रदूषण भी बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, भी परीक्षा में कई बार रिपीटेड है। और जल प्रदूषकों का इतना अत्यधिक मात्रा में समावेश कि वह जल की सहन क्षमता से अधिक है और प्राणी मात्र के लिए हानिकारक हो जाए, उसे जल प्रदूषण कहते हैं। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न तैयार कर लेंगे इसको भी। पारिस्थितिकी पिरामिड कई बार परीक्षा में भी आ चुका है प्रश्न, ठीक है, इसको भी तैयार कर सकते हैं। मृदा अपरदन ये भी कई बार परीक्षा में आ चुका है प्रश्न, ठीक है, इसको भी तैयार कर लीजिएगा। मृदा अच्छा ये इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। और अगला है ठोस अपशिष्ट, इसको भी इग्नोर कर सकते हैं, इतना महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। और वायु प्रदूषण से क्या आशा है इसके बारे में आप जरूर तैयार कर लेंगे, कई बार परीक्षा में आ चुका है पिछले सालों में, ठीक है। तो जीवमंडल का आधार वायु प्रकृति की अनुपम देन है जो सर्वत्र यानी कि सभी व्याप्त है, ठीक है, सर्वत्र व्याप्त है। वायु में उपस्थित ऑक्सीजन पर ही जीवन निर्भर है, यानी कि अगर, अगर ऑक्सीजन ना हो तो आप सभी को मालूम है इंसान नहीं रह पाएंगे ना पेड़ पौधे रह पाएंगे। प्राणी एवं पेड़ पौधे वायुमंडल में ऑक्सीजन ग्रहण करते और कार्बन डाइऑक्साइड निकासित करते यानी निकालते हैं, जिसे हरे पौधे ग्रहण कर लेते हैं और एक संतुलित चक्र चलता रहता है। किंतु इस संतुलन में उस समय प्रतिक्रम आ जाता है जब उद्योग वाहनों एवं अन्य घरेलू उपयोग से निकला हुआ धुआं पूरी तरह वायुमंडल को प्रदूषित करता है। तो इस प्रकार लिखेंगे वायु प्रदूषण के बारे में। नमामि गंगा एक योजना है जो कि महत्वपूर्ण प्रश्न है, पिछले सालों में आया भी है क्वेश्चन, तो इसको जरूर नोट करेंगे, ठीक है। नमामि गंगे एक योजना है जो कि सरकार के द्वारा लॉन्च की गई है। इसमें होता यह है कि सरकार ने गंगा नदी के प्रदूषण को समाप्त करने और नदी में, ठीक है, पुनर्जीवित करने के लिए नमामि गंगे नामक एक एकीकृत गंगा संरक्षण मिशन का शुभारंभ यानी शुरुआत की। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने नदी की सफाई के लिए बजट को चार गुना करते हुए 2019 से 20 तक नदी की सफाई, ठीक है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार बीस हजार करोड़ रुपए खर्च करने की केंद्र की वास्तविक कार्य योजना को मंजूरी दे दी और इसे 100% केंद्रीय हिस्सेदारी के साथ एक केंद्रीय योजना का रूप दिया गया, ठीक है। यानी कि नमामि गंगे का मतलब यही है कि जो गंगा नदी है जो पूरी तरह प्रदूषित हो रही है धीरे धीरे और काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, तो इसमें जो प्रदूषण है, जो बहुत सारे के गंदगी लोग इसमें कर देते हैं, बहुत सारा गंदा पानी इसमें निकाल देते हैं, तो वो सब एक मिशन के माध्यम से ये जो सफाई है की जाएगी और इसमें जो गलत पानी निकाल देते हैं नाला से या कहीं से भी, उसका रोकथाम किया जाएगा और इसकी सफाई पूरी तरह चलती रहेगी। और योजना यही बनाई गई है नमामि गंगे योजना, ठीक है। शुरुआती स्तर की गतिविधियों के अंतर्गत नदी के ऊपरी सतह की सफाई से लेकर बहते हुए ठोस कचरे की समस्या को हल करने, ग्रामीण क्षेत्रों की सफाई से लेकर ग्रामीण क्षेत्रों की नालियाँ ठीक है, आते मैले पदार्थ और शौचालय के निर्माण, ठीक है, सहदा ग्रहण सॉरी सह दह गृह का नवीनीकरण या फिर नवीकरण, आधुनिकीकरण और निर्माण तथा अध जले या आंशिक रूप से जले हुए शव को नदी में बहाने से रोका जाए। यानी कि कभी कभी आपने देखा है कि बहुत सारे लोग जो जिनकी डेथ हो जाती, मृत्यु हो जाती तो क्या करते हैं वो मृत्यु होने पर उनको कहाँ फेंक देते हैं, नदी में, ठीक है। तो वो रोका जाए, शव जो डाल देते हैं। तो ये बहुत सारे अलग अलग तरीके हैं जो अपनाए जा रहे हैं नमामि गंगे योजना में, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे और काफ़ी हेल्पफुल है, याद रखेंगे। इसमें बीस हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है, इन्वेस्टमेंट नहीं बोल सकते, इसमें खर्च किया गया है, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। खाद्य श्रृंखला कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। भूस्खलन हमेशा आता है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है। भूस्खलन एक भूवैज्ञानिक घटना है, धरातलीय हलचलों जैसे पत्थर खिसकना या गिरना, पथरीली मिट्टी का बहाव इत्यादि इसके अंतर्गत आते हैं, जिसे भूस्खलन कहते हैं, ठीक है। भूस्खलन कई प्रकार के होते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, पर इस बार परीक्षा में रिपीटेड है तो याद कर लेंगे, ठीक है। अगला हरित गृह प्रभाव, कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। पर्यावरण प्रबंधन संकल्पना, ये भी इग्नोर कर सकते हैं आप सभी, ठीक है। लेकिन पर्यावरण से जुड़ा जो ऊपर क्वेश्चन बताया था वो आएगा जरूर, ठीक है। वातावरण नियोजन अथवा वातावरण प्रबंध से क्या तात्पर्य, तैयार कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। ये वाला इग्नोर कर सकते हैं आप लोग। अगला है कि पर्यावरण शिक्षा से क्या है, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन, इसको तो आपको ज़रूर याद करना चाहिए। अगर आपको पर्यावरण की शिक्षा के बारे में नहीं मालूम है तो आप शायद पर्यावरण का जो प्रदूषित हो रहा है तो इसको नहीं रोक पाएंगे, ठीक है। तो पर्यावरण शिक्षा को समझने या समझने के समझाने या समझने के लिए हमें सर्वप्रथम शिक्षा की परिभाषा को समझना होगा। शिक्षा समिति एवं अशिक्षित व्यक्ति के बीच का अंतर है। शिक्षा का कार्य व्यक्तिगत स्तर पर शुरू होकर अनंत, ठीक है, अंततः निम्न स्तर पर सर्वव्यापी उद्देश्यों को प्राप्त करना है। शिक्षा व्यक्तित्व का विकास करती है एवं कुछ सीमा तक निर्माण करती है। इस शिक्षा की उत्पत्ति व्यक्ति के चतुर्दिक व्याप्त पर्यावरण में ही होती है। पर्यावरण शिक्षा को हम स्वाभाविक या प्राकृतिक संतुलित तथा नवीनता एवं परिवर्तन के आधार पर प्रगतिशील शिक्षा मान सकते हैं, ठीक है, प्रगतिशील मान सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगर आपको शिक्षा का नॉलेज, पहले पहले तो आपको शिक्षा समझना चाहिए, फिर शिक्षा के बाद आपको फिर पर्यावरण शिक्षा के बारे में आपको जानकारी मिलेगी। और पर्यावरण शिक्षा बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप पर्यावरण शिक्षा नहीं ग्रहण करें या फिर नहीं ग्रहण नहीं जानते हैं तो आपको होगी यही कि पर्यावरण के बारे में आपको नॉलेज नहीं रहेगी, भैया पर्यावरण से क्या क्या हानियाँ हो जाती है पर्यावरण दूषित होने पर, ठीक है। और पर्यावरण को कैसे साफ़ सुथरा रखना चाहिए, कैसे एक मेंटेन मतलब कि एक अच्छे वातावरण में रहना चाहिए। वो चाहे आपका मान लीजिए वातावरण का मतलब ये होगा कि जहाँ पर बहुत सारी गंदगी हो जाती है, वो चाहे आपका जो भी एरिया हो, ठीक है।
तो वहाँ पर एक तरीके से एक व्यवस्थित ढंग से कार्य किया जाना चाहिए, कोई भी कार्य हो, ताकि पर्यावरण प्रदूषित ना हो, ठीक है। और अगला प्रश्न प्रस्तुत है, जैव विविधता, ये क्वेश्चन आता है, कई बार परीक्षा में आया है, इस बार भी आने की उम्मीद है, तो तैयार जरूर कर लेंगे इसका उत्तर। अजैविक घटक कभी कदार आता है, जैविक और अजैविक घटक याद कर लेंगे, एक क्वेश्चन फंस जाएगा, ठीक है। भौतिक पर्यावरण ये महत्वपूर्ण, इसको जरूर तैयार कर लेंगे, ठीक है। सांस्कृतिक पर्यावरण ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है, परीक्षा में कई बार आ चुका है, ठीक है। पारिस्थितिकी संतुलन ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, परीक्षा में कई बार आ चुका है, ठीक है। इसको भी तैयार कर सकते हैं, इसको अगले वाले को इग्नोर कर सकते हैं, इतना महत्वपूर्ण नहीं है, ओके। अगला है कि पारिस्थितिकी तंत्र से क्या आशय है या फिर क्या अभिप्राय है, तो दोनों क्वेश्चन लगभग लगभग सिमिलर हैं और अलग अलग हैं, एक तैयार कर लेंगे, अगर कोई भी आएगा तो आप उत्तर लिख सकते हैं, ठीक है। पारिस्थितिकी तंत्र के अजैवीय घटकों का उल्लेख कीजिए, ठीक है, तो आप एक इग्नोर कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। जैविक घटक और अजैविक मैंने बता रखा है कि तैयार कर लेंगे। पर्यावरण का अर्थ ऊपर मैंने बता ही दिया है, ठीक है। सबसे पहले सेकेंड नंबर का क्वेश्चन था, पर्यावरण की परिभाषा आप लोग जानते हैं कि फिंटिंग के अनुसार, जो कि प्रमुख समाजशास्त्री और प्रमुख विद्वान हैं, जिन्होंने कहा कि जीवों के पारिस्थितिकी कारकों का योग पर्यावरण है, अर्थात जीवन की पारिस्थितिकी के समस्त तथ्य मिलकर वातावरण कहलाते हैं, ठीक है। ऊपर मैंने परिभाषा बताई, उसी के अनुसार तैयार कर लेंगे आप सभी इसको। पारिस्थितिकी का अर्थ एवं परिभाषा ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। ये वाला इतना महत्वपूर्ण है इसलिए इग्नोर भी कर सकते हैं इसको, ठीक है। तो जो जो मैंने क्वेश्चन आपको बताए हैं और सिलेक्ट कराए हैं उनको ज़रूर आप तैयार करके जाएंगे, वो आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे, ठीक है। और मैं आपको बता दूं, यदि आपका पचहत्तर नंबर का पेपर होता तो उसमें से करीब करीब इसी वीडियो से, ठीक है, चालीस से, ठीक है, पैंतालीस नंबर सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो से आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो जो जो मैंने क्वेश्चन बताया खासकर उनको, उन पे ज़रूर ध्यान देंगे। बाकी तो Question Answer और भी बहुत सारे हैं इस वीडियो में, पीडीएफ पे आप उनको भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछें, ज़्यादा हम टाइम नहीं दे पा रहे हैं, ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन हम आपको बेसिक एक्सप्लेनेशन कर देते हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसका आंसर प्रोवाइड करा देते हैं। आप सभी को मालूम कि बहुत सारी यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएँ लगी हैं, हम लगातार Question Answer आप तक प्रोवाइड कर रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा कम समय है इसलिए हम ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं, उसके लिए माफ़ी चाहेंगे, लेकिन उसके लिए हम सिंपल सा उत्तर आपको प्रोवाइड करा देते हैं ताकि आप अच्छे से तैयार कर सकें। बाकी कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछें। इस पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज कर दीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम और व्हाट्सएप दोनों का। जय हिंद।